येलो फीवर उत्पन्न करने वाले वायरस की जानकारी दी। इसके बाद इंग्लैंड में ट्वार्ट एवं फ्रांस में डी हेरली ने 1916 एवं 17 में बैक्टीरिया को संक्रमित करने वाले वायरस की, अर्थात जीवाणुभोजी वायरसेस की खोज करी, लेकिन वायरस का सर्वप्रथम क्रिस्टलाइजेशन स्टैनले ने 1935 में किया। ये थी माइक्रोबायोलॉजी की हिस्ट्री, है ना। ये हिस्ट्री आपको जाननी बहुत आवश्यक है क्योंकि हिस्ट्री पे भी बहुत बार क्वेश्चन बन जाता है। अब देख लेते हैं वैक्सीन एवं वैक्सीनेशन क्या होता है। विभिन्न प्रकार के सूक्ष्म जीवों जैसे जीवाणु एवं वायरस के बारे में जानकारी प्राप्त करने के दौरान इससे पूर्व भी वैज्ञानिकों को इस तथ्य के बारे में सोचकर हैरानी होती थी कि विभिन्न जंतुओं में रोग प्रतिरोधक क्षमता कैसे विकसित होती है। लुइस पाश्चर ने ऐसे ओल्ड बैक्टीरियल कल्चर्स को देखा जिसमें रोग उत्पन्न करने की क्षमता समाप्त हो चुकी थी। ये जीवाणु संवर्ध या कल्चर्स पूर्णतया स्वस्थ थे, लेकिन रोग उत्पन्न करने के विपरीत इनमें रोग प्रतिरोधक क्षमता का विकास देखा गया। पाश्चर ने इस प्रकार के रोग प्रतिरोधी संवर्धकों का टीका या वैक्सीन के रूप में जानकारी देने वाले वैज्ञानिक एडवर्ड जेनर के सम्मान के तौर पर नामकरण किया गया। यहाँ उल्लेखनीय तथ्य यह है कि एडवर्ड जेनर ही वह वैज्ञानिक था जिसने सर्वप्रथम 1796 में स्मॉल पॉक्स नामक महामारी से मानव जाति को सुरक्षित करने के लिए टीकाकरण या वैक्सीनेशन से परिचय उसका करवाया था। जेनर ने देखा जिस प्रकार के मनुष्यों में चेचक या शीतला माता रोग होता है, उसी प्रकार गाय एवं कुछ अन्य पशुओं में भी गौ चेचक या काउ पॉक्स नामक रोग होता है। हालांकि रोग मनुष्यों में होने वाले स्मॉल पॉक्स रोग जितना गंभीर एवं घातक नहीं होता। उन्होंने गायों के रोग के कारण उत्पन्न दानों या फफोलों लेशन से कुछ द्रव इंजेक्शन के सिरिंज में लेकर इसे स्वस्थ मनुष्य के शरीर में प्रवेश करवाया। इसके परिणाम स्वरूप हल्की सी बुखार की स्थिति तो देखी गई, लेकिन जिस मनुष्य में इस द्रव को प्रवेशित कराया गया उसे चेचक रोग नहीं हुआ। उपरोक्त प्रयोग से टीकाकरण या वैक्सीनेशन एवं मृत जीवाणु को प्रयुक्त कर टीका तैयार करने की प्रक्रिया आरंभ हुई। आज के युग में तो विभिन्न घातक एवं गंभीर रोगों जैसे कि tuberculosis, diphtheria, tetanus, hepatitis B, typhoid इत्यादि से मानव जाति को सुरक्षित रखने के लिए चिकित्सा विज्ञानियों द्वारा टीके सफलतापूर्वक तैयार किए जा रहे हैं एवं इसका सफलतापूर्वक उपयोग भी किया जा रहा है। लेकिन इसके अतिरिक्त भी अन्य घातक रोगों से सफलतापूर्वक लड़ने के लिए टीके तैयार करने की दिशा में लगातार अध्ययन चल रहा है।
एंटीबायोटिक्स क्या हैं, इसको देख लेते हैं। एंटीबायोटिक्स एक प्रकार के जटिल रासायनिक या सेकेंडरी मेटाबोलाइट्स हैं जिनको माइक्रो ऑर्गेनिजम्स द्वारा ही उत्पन्न किया जाता है तथा जो अन्य माइक्रो ऑर्गेनिजम्स को नष्ट कर देते हैं। इस प्रकार के पदार्थों को एंटीबायोटिक्स कहते हैं। एंटीबायोटिक्स द्वारा सूक्ष्म जीवों को नष्ट करने की प्रक्रिया को एंटीबायोसिस कहा जाता है। इस दिशा में सर्वप्रथम अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने 1929 में पेनिसिलियम क्राइसोजीनम नामक फंगस से पेनिसिलिन नामक सर्वाधिक प्रसिद्ध एंटीबायोटिक औषधि की खोज करी। 20वीं सदी के आरंभ में प्रतिजैविकों का आविष्कार करने के बाद विभिन्न रोगों के उपचार में इनका व्यापक उपयोग किया जाने लगा तथा इसके साथ ही नवीनतम प्रतिजैविक औषधियों की खोज का कार्य निरंतर जारी है। औषधीय महत्व के कारण ही एंटीबायोटिक्स को जीवन रक्षक औषधियों या लाइफ सेविंग मेडिसिन्स भी कहा जाता है। विभिन्न तथ्यों के आधार पर प्राप्त जानकारी के आधार पर अब तक लगभग 5500 से अधिक प्रकार के एंटीबायोटिक्स पदार्थों की खोज की जा चुकी है। अभी तक ज्ञात समस्त एंटीबायोटिक्स में से चार प्रकार के एंटीबायोटिक्स का सर्वाधिक व्यापक उपयोग किया जाता है। ये हैं मुख्य रूप से पेनिसिलिन, सिफिलोस्पोरिन, टेट्रासाइक्लिन्स, इरिथ्रोमाइसिन्स, जो कि बहुतायत से एंटीबायोटिक्स के रूप में काम में आते हैं। इस टेबल में देखिए प्रमुख एंटीबायोटिक एवं उसके स्रोत और उसके प्रयोग के बारे में जानकारी दी गई है। जैसे कि सिफेलोस्पोरिन्स, इससे ये किससे प्राप्त होता है? ये सिफेलोस्पोरियम से प्राप्त होता है और इसको उपयोग किया जाता है यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शंस में, मैनिंजाइटिस एवं न्यूमोनिया में। इसी तरह पेनिसिलिन, इसको पेनिसिलियम रोटेटम से प्राप्त किया जाता है और ये न्यूमोनिया, फैरिंजाइटिस एवं जनरल इन्फेक्शंस में काम में लेते हैं। इसी तरह से देखिए बैक्टीरिया है बेसिट्रिन, बेसिलस सबटिलिस से प्राप्त किया जाता है और ये डर्मेटाइटिस एवं डिसेंट्री में काम में लिया जाता है। इसी तरह यहाँ पर भी कई प्रकार के एंटीबायोटिक्स और उनके स्रोत के बारे में जानकारी दी गई है और उसके यूजेस के बारे में जानकारी दी गई है। आज के युग में व्यावसायिक स्तर पर टिश्यू कल्चर की तकनीक के माध्यम से विभिन्न प्रकार के एंटीबायोटिक्स का निर्माण किया जा रहा है। उत्पादक सजीव के अधिक उत्पादन देने वाले म्यूटेंट्स की पहचान कर प्रतिजैविकों का उत्पादन बढ़ाया जा सकता है।
फ्लेमिंग द्वारा प्रतिजैविक पेनिसिलिन की खोज से पहले भी 1896 में फ्रांसीसी मेडिकल छात्र ड्यूशेन द्वारा भी पेनिसिलिन के बारे में जानकारी दी गई थी, लेकिन उसकी खोज को, खोज की ओर किसी का ध्यान नहीं गया। इस प्रकार आज भी फ्लेमिंग को फ्लेमिंग को ही इस खोज का श्रेय दिया जाता है। प्रथम विश्व युद्ध के दौरान फ्लेमिंग एक ऐसे यौगिक की खोज के बारे में प्रयासरत था जो कि घावों को संक्रमित करने वाले पैथोजेंस को नष्ट करने में सक्षम हो। उन्होंने एक दिन 28 सितंबर 1928 को आश्चर्यजनक रूप से यह देखा कि एक कवक पेनिसिलियम प्रयोगशाला में स्टेफिलोकोकाई नामक बैक्टीरिया को पेट्री प्लेट्स में वृद्धि कर इनको समाप्त कर देती है। इसका तात्पर्य यह हुआ कि यह फंगस विभिन्न प्रकार के जीवाणुओं के प्रति घातक होती है। यहीं से माइक्रोबायोलॉजी के क्षेत्र में एक नए युग का आगमन हुआ और एंटीबायोटिक्स की खोज चालू हुई। फ्लेमिंग ने यह पाया कि इस कवक के वृद्धि क्षेत्र में कवक जाल द्वारा ऐसे द्वितीयक सेकेंडरी मेटाबोलाइट्स का स्राव होता है जो स्टेफिलोकोकाई नामक बैक्टीरियम की कोशिकाओं को नष्ट कर देते हैं। उसने कवक जाल के इस यौगिक को वियुक्त कर इसका नाम कर पेनिसिलिन के रूप में किया। पेनिसिलिन की खोज के लिए फ्लेमिंग को फ्लोरे एवं चैन नामक वैज्ञानिकों के साथ 1945 में नोबेल पुरस्कार दिया गया। इसके अतिरिक्त सेल्मन वाक्समैन 1944 ने एक्टिनोमाइसिटीज वर्ग के एक सदस्य स्ट्रेप्टोमाइसिस ग्रेसियस के एक नए एंटीबायोटिक स्ट्रेप्टोमाइसिन की खोज की। उसके इस कार्य के लिए वाक्समैन को सन 1952 में नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया। यह एंटीबायोटिक औषधि दस हज़ार प्रकार के सॉइल बैक्टीरिया एवं कवक प्रजातियों के से उत्पन्न रोगों के उपचार हेतु प्रभावी होती है। इसके बाद 1950 से और 1960 के दशक में अन्य एंटीबायोटिक्स जैसे क्लोरमफेनिकॉल, नियोमाइसिन, टेट्रासाइक्लिन एवं टेट्रामाइसिन की खोज की गई। ऑर्गेनिक एवं इनऑर्गेनिक पदार्थों पर माइक्रो ऑर्गेनिजम्स की प्रभाविता की खोज का कार्य थियोडोर श्वान एवं अन्य वैज्ञानिकों ने किया और उनके अध्ययन 1937 में आरंभ हो चुका था। इन वैज्ञानिकों ने यह देखा कि यीस्ट की कोशिकाओं में अल्कोहलिक फर्मेंटेशन द्वारा शर्करा का अल्कोहल में परिवर्तन करने की क्षमता होती है। सूक्ष्म जीवियों की कार्बन, नाइट्रोजन एवं सल्फर चक्र में क्या भूमिका होती है, इसकी इन्होंने अध्ययन किया। विशेषकर मृदा एवं जलीय आवासों में इनकी खोज विनोग्रेडस्की एवं बेजेरिंक द्वारा की गई।
रूसी माइक्रोबायोलॉजिस्ट विनोग्रेडस्की ने भी यह खोज की कि सॉइल बैक्टीरिया द्वारा आयरन, सल्फर एवं अमोनिया का ऑक्सीकरण किया जाता है एवं ऊर्जा उत्पन्न होती है। उसके द्वारा एनारोबिक नाइट्रोजन फिक्सिंग बैक्टीरिया को खोजा गया। उन्होंने सेल्यूलोज युक्त कार्बनिक पदार्थ के अपघटन की प्रक्रिया का अध्ययन भी किया। बेजरिंग ने माइक्रो ऑर्गेनिजम्स की पारिस्थितिकी या इकोलॉजी के क्षेत्र में महत्वपूर्ण अध्ययन किए। उन्होंने एक स्वतंत्र रूप से पाए जाने वाले जीवाणु एजेटोबैक्टर को एवं इसके अतिरिक्त रूट नोड्यूल्स में पाए जाने वाले बैक्टीरियम जैसे कि राइजोबियम इत्यादि की भी को भी आइसोलेट किया। बीसवीं शताब्दी में बीडल एवं टॉटम 1941 ने ब्रेड पर पाए जाने वाली फंगस न्यूरोस्पोरस के म्यूटेशन स्पीशीज़ या प्रभेदों तथा लूरिया डेलब्रेक ने विभिन्न जीवाणुओं के उत्परिवर्तित प्रभेदों का अध्ययन करके यह बताया कि जीन स्पॉन्टेनियस होते हैं, उत्परिवर्तन स्पॉन्टेनियस होते हैं, ये पर्यावरण द्वारा नियंत्रित नहीं होते हैं। इसके साथ ही एवरी, मैक्लॉयड एवं मैककार्टी 1944 ने इस तथ्य की पुष्टि की कि डीएनए ही विभिन्न जीवों में जेनेटिक मटेरियल के रूप में उपस्थित होता है। इस प्रकार सजीवों में विभिन्न आनुवंशिक सूचनाओं का आदान प्रदान करने के लिए डीएनए ही उत्तरदायी है। तो देखिए, ये थी बच्चों जानकारी आज की माइक्रो ऑर्गेनिजम्स की जो हिस्ट्री थी, माइक्रो ऑर्गेनिजम्स की एवं एंटीबायोटिक्स के बारे में जो खोज की गई थी विभिन्न, उनकी जानकारी। Thank you.